कार्यालय Jila Panchayat Bemetara की तरफ से एक विज्ञापन जारी किया गया है। ये विज्ञापन दरअसल प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत संविदा भर्तियों को लेकर है। दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं zeroperiod. आज इस वीडियो में हम लोग आपसे बात करेंगे प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत जिला पंचायत बेमेतरा में जो विज्ञप्ति आई है और उसमें कुछ पद हैं जिनमें सहायक प्रोग्रामर है, लेखापाल, सहायक ग्रेड तीन, डाटा एंट्री ऑपरेटर और विकासखंड समन्वयक, तकनीकी सहायक, ये कुछ पद हैं जिन पर संविदा के आधार पर भर्तियां होनी है और 10 अक्टूबर के पहले पहले आपको अपना आवेदन वहां पर भेज देना है। पूरी जानकारी इस विज्ञा इस वीडियो में आपको मिल जाएगी जो इस विज्ञापन में दी गई है। आप वीडियो में बने रहिए। आप देख रहे हैं zeroperiod. इसमें सबसे पहले मैं आपको पद नाम बता दूं। जिला स्तर के जो पद हैं उनमें पहले सहायक प्रोग्रामर है जिसमें पैंतीस हज़ार एक सौ पैंसठ रुपये आपकी सैलरी होगी और एल नाइन का मैट्रिक्स आपको मिलता है। इसके लिए जो योग्यता निर्धारित की गई है वो है मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से BE oblique B Tech computer science electronics IT में। इसके लिए परसेंटेज निर्धारित किया गया है सिक्सटी परसेंट मिनिमम। अगर ये नहीं है तो फिर आपके पास एमएससी कंप्यूटर साइंस या आईटी की डिग्री हो या एमसीए हो, सिक्सटी परसेंट वहाँ भी मस्ट लिखा गया है। इसके साथ साथ तीन साल का शासकीय या गैर शासकीय कार्यालय में प्रोग्रामर या असिस्टेंट प्रोग्रामर के पद पर विभिन्न योजनाओं में क्रियान्वयन का कार्य अनुभव होना ज़रूरी है। ये सहायक प्रोग्रामर की बात हुई। दूसरा जो पद है जिला स्तर पर वो है सहायक ग्रेड तीन का, जिसमें अट्ठारह हज़ार रुपये सैलरी है। एल फोर का इसमें मैट्रिक्स मिलता है आपको। टेन प्लस टू के बेसिस पे ये पोस्ट होनी है। अथवा अगर आप पुराने हायर सेकेंडरी परीक्षा के साथ ग्यारहवीं परीक्षा पास हैं तो आपको स्नातक की पहले साल की परीक्षा यानी कि फर्स्ट ईयर पास होना ज़रूरी है ताकि इलेवन प्लस वन ट्वेल्व को पूरा किया जा सके। इसके अलावा डाटा एंट्री ऑपरेटर और प्रोग्रामिंग में एक साल का डिप्लोमा होना ज़रूरी है। 5000 की डिप्रेशन पर आर की स्पीड होनी चाहिए कंप्यूटर में, जिसके लिए स्किल टेस्ट लिया जाएगा। और मान्यता प्राप्त मंडल संस्था या फिर chhattisgarh शीघ्र लेखन मुद्र लेखन परीक्षा परिषद से कंप्यूटर एवं सॉफ्टवेयर के माध्यम से हिंदी अथवा अंग्रेजी मुद्रा लेखन यानी कि टाइपिंग में 5000 की डिप्रेशन पर आर की गति होनी ज़रूरी है। इसका भी स्किल टेस्ट लिया जाएगा। उसके बाद तीसरे नंबर पर जो पद है वो है लेखापाल यानी अकाउंटेंट का, जिसमें तेईस हज़ार तीन सौ पचास रुपये एल सिक्स के मैट्रिक्स के अंडर आपको मिलेगा। पचपन परसेंट मार्क्स के साथ आपको बी कॉम होना ज़रूरी है। अनुसूचित जाति एवं जनजाति के लिए पचास प्रतिशत की छूट रखी गई है।
टैली आब्लिक एमएस ऑफिस में chhattisgarh शासन के मान्यता प्राप्त संस्थान से डिप्लोमा या सर्टिफिकेट होना आवश्यक है लेखापाल के लिए। डाटा एंट्री ऑपरेटर का पद है जिसमें तेईस हज़ार तीन सौ पचास रुपये आपको मिलेंगे, एल सिक्स का मैट्रिक्स मिलेगा। इसमें भी टेन प्लस टू पास होना ज़रूरी है। अगर आप पुराने सिस्टम से एलेवेंथ पास हैं तो आपको फर्स्ट ईयर पास होना भी ज़रूरी मांगा गया है ताकि एलेवन प्लस वन ट्वेल्व का मान पूरा हो सके। और बाकी चीज़ें बिल्कुल उसी तरह से हैं जैसे लेखापाल में लिखी गई थी। डाटा एंट्री ऑपरेटर में किसी मान्यता प्राप्त संस्था से एक साल का डिप्लोमा हो। हिंदी और अंग्रेजी में डाटा एंट्री की गति 8000 की डिप्रेशन पर आर की होनी ज़रूरी है। ये इसके लिए आपको स्किल टेस्ट देना पड़ेगा, स्किल टेस्ट को आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा, ये बात लिखी हुई है। अब हम बात करेंगे जनपद स्तर के पद की। इसके पहले जो मैंने आपके साथ डिस्कशन किया वो जिला स्तर के पद थे, अब जनपद स्तर का पद होगा जो कि विकासखंड समन्वयक है। इसमें एल टेन का आपको मैट्रिक्स मिलेगा, उनचालीस हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये प्रति माह की सैलरी होगी। आपको B E B tech sixty percent marks के साथ, या फिर जैसा मैंने आपको बताया कि सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ पोस्ट ग्रेजुएट आपके पास डिग्री होनी चाहिए, और दो साल का किसी शासकीय या फिर गैर शासकीय कार्यालय में क्रियान्वयन योजनाओं के क्रियान्वयन का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। अगली कैटेगरी तकनीकी सहायक की है। पैंतीस हज़ार एक सौ पैंसठ रुपये आपकी सैलरी है, एल नाइन का मैट्रिक्स है। बी ई बी टेक होना ज़रूरी है सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ। अगर उपरोक्त श्रेणी में अभ्यर्थी उपलब्ध नहीं होंगे तो फिर B E B tech oblique diploma किसी भी ब्रांच में इंजीनियरिंग सिक्सटी परसेंट का। देखो पहली प्रायोरिटी जो दी गई है उसमें सिविल इंजीनियरिंग में सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ बीई या बी टेक लिखा गया है। अगर वो नहीं मिलते हैं तो किसी भी ब्रांच के इंजीनियरिंग में सिक्सटी परसेंट मतलब सिक्सटी परसेंट का मामला बिल्कुल लगा हुआ है। फर्स्ट क्लास आपको बीई या बीटेक होना ज़रूरी है। फिर उसके बाद अथवा में लिखता है उपरोक्त श्रेणी में पात्र अभ्यर्थी उपलब्ध नहीं होने की स्थिति में एमएससी maths या फिजिक्स के सिक्सटी परसेंट क्वालिफाइड लोगों को भी लिया जा सकता है। सिक्सटी परसेंट मतलब सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ जिन लोगों ने अपना पोस्ट ग्रेजुएशन पूरा किया है वो भी इसमें एलिजिबल होंगे। तीसरी कैटेगरी डाटा एंट्री ऑपरेटर की है, तेईस हज़ार तीन सौ पचास रुपये पर मंथ की सैलरी है, एल सिक्स का मैट्रिक्स है इसमें। इसमें टेन प्लस टू परीक्षा उत्तीर्ण मांगा गया है माध्यमिक शिक्षा मंडल से। अगर आप पुरानी पद्धति से ग्यारहवीं पास हैं तो आपको फर्स्ट ईयर पास भी होना ज़रूरी है। अगर ये सब नहीं है तो फिर दसवीं परीक्षा उत्तीर्ण के साथ साथ मान्यता प्राप्त संस्था से तीन साल का डिप्लोमा होना ज़रूरी है। डाटा एंट्री ऑपरेटर प्रोग्रामिंग में मान्यता प्राप्त संस्था से एक साल का डिप्लोमा, हिंदी और अंग्रेजी में डाटा एंट्री की 8000 की डिप्रेशन पर आर की स्पीड और इसकी एक स्किल टेस्ट आपसे ली जाएगी।
तीसरा बिंदु में लिखता है, मान्यता प्राप्त मंडल या संस्था या से chhattisgarh शीघ्र लेखन मुद्रा लेखन बोर्ड से 8000 की डिप्रेशन पर आर की गति से आपको प्रमाण पत्र प्राप्त होना चाहिए। इसका स्किल टेस्ट लिया जाएगा, ये बात भी इन्होंने लिखा हुआ है। नीचे अनिवार्य शर्त में लिखा है, अनुभव हेतु पदों में दिए गए आवश्यक वर्षों का सैलरी स्लिप या बैंक स्टेटमेंट आवश्यक है। अगर आप अनुभव लिख रहे हैं किसी पद में आवेदन करते समय तो उसके लिए आपको बैंक स्लिप या सैलरी स्लिप या बैंक स्टेटमेंट लगाना ज़रूरी होगा। अब ये होगा सिलेक्शन प्रोसेस, जिसपे सहायक प्रोग्रामर के लिए जो तरीका है उसके 20, 30, 20, 20, 10 इस तरह से बांट दिया गया है। ये पूरा का पूरा जो विज्ञापन है उसका जो पीडीएफ है नोटिफिकेशन का, वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक के थ्रू अवेलेबल करा रहा हूँ, आप वहाँ से डाउनलोड कर लें। और इस सारे जो प्रोसीजर्स हैं, स्पेशली सिलेक्शन प्रोसेस जो है उसको आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि हर पोस्ट के हिसाब से उसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो अलग-अलग है। कहाँ पर किस तरह से वेटेज दिया जाना है वो पूरा इसमें लिखा हुआ है। जैसे सहायक प्रोग्रामर में हायर सेकेंडरी के 100 अंकों के 20% वेटेज मिल रहा है, अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता में प्राप्त प्रतिशत का 30% मिल रहा है, अनुभव का 20% मिल रहा है, अनुभव में भी क्राइटेरिया अलग-अलग। तो ये सारी चीज़ें आपको समझनी पड़ेंगी और उसके लिए आपको इस नोटिफिकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। तो मैं लिंक दे रहा हूँ, आप वहाँ से डाउनलोड कर लें ताकि ये सारी चीज़ें विस्तार से आप समझ पाएँ। हर एक पद के लिए अलग-अलग प्रोसीजर है, तो इसको इस वीडियो में विस्तार से समझा पाना मुश्किल होगा, तो मैं बेहतर होगा कि आप इसे डाउनलोड करके अपने स्तर पर समझने का प्रयास कर लें। मैं स्क्रॉल करके आगे बढ़ जाता हूँ क्योंकि हर पद का अलग-अलग इस पर समझाया गया है। अब ये कुछ बातें इन्होंने लिखी हैं कि आपको किस तरह से आवेदन भेजना है, तो उसके लिए एक निर्धारित प्रारूप है, उसको भर करके बंद लिफाफे में केवल पंजीकृत डाक या फिर स्पीड पोस्ट के माध्यम से मुख्य कार्यपालन अधिकारी जिला पंचायत बेमेतरा के नाम से 10 अक्टूबर से पहले पहुंच जाए, शाम साढ़े पाँच बजे से पहले, इस तरह की व्यवस्था करते हुए आप आवेदन भेज दें। अगर आप व्यक्तिगत रूप से या ईमेल के माध्यम से भेजते हैं तो वो स्वीकार नहीं किया जाएगा। आयु सीमा 21 से 40 की बताई गई है, जो 1 सितंबर 2024 के आधार पर गणना की जाएगी। ये सारी चीज़ें आपको मैंने बता दी हैं और डॉक्यूमेंट जो भी आपको लगाने हैं वो सब सारा कुछ इस नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है, आप उसे एक बार पढ़ लेंगे। पहले 15 अभ्यर्थियों को कौशल परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा एक पद के विरुद्ध, मतलब एक बट एक अनुपात पंद्रह के अनुपात में पहली सूची आपकी जारी होगी।
पूरा विस्तार से अगर आप इसको जानना भी चाहें तो ये बेमेतरा ज़िले की वेबसाइट पर उपलब्ध है, नोटिफिकेशन वहाँ से भी आप देख सकते हैं, लेकिन आपके सुविधा के लिए मैं इसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक के थ्रू दे दे रहा हूँ। ये पदवार जानकारी है। चार पद आपके जो सहायक प्रोग्रामर, लेखापाल और सहायक ग्रेड तीन और डाटा ऑपरेटर के मिला करके हैं, जो चारों पद अनारक्षित हैं। फिर उसके बाद जनपद स्तर के जो पद हैं उसमें तीन पद हैं और तीन पद अनुसूचित जाति के हैं, तो इस तरह से छह पद यहाँ हो जाते हैं। ये कुल मिलाकर के आपको पदों की संख्या बता दी मैंने। अब ये जो सबसे आखिरी बात रह गई है वो आवेदन पत्र के प्रारूप की है। ये आप चाहें तो इसे सीधे डाउनलोड करके इसका प्रिंट आउट ले लें और इसे सीधे उपयोग में ला सकते हैं। यहाँ पर अपना फ़ोटो लगा दीजिएगा और उसके अलावा जो कुछ भी जानकारी इसमें पूछी गई है वो सारा कुछ भर के अंत में आप अपने डॉक्यूमेंट्स अटैच कर दें संलग्न प्रमाण पत्रों की सूची में और उसके बाद हस्ताक्षर करें। अब उसके बाद अंडरटेकिंग का पार्ट है, वहाँ पे भी सिग्नेचर करें और इन सबको एक साथ लगा करके आप एक लिफाफे में बंद करके उसे स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से बताए गए पते पर भेज दें ताकि निर्धारित तिथि से पहले वो बत, बताई गई जगह पर पहुंच जाए। तो मित्रों, ये जानकारी थी बेमेतरा जिला पंचायत की तरफ से प्रकाशित की गई थी प्रधानमंत्री आवास योजना में संविदा भर्ती को लेकर। इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहिए। हम आपसे फिर मुलाकात करेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।